औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज हम क्लास एट के लिए सब्जेक्ट इंग्लिश में एक टॉपिक पढ़ेंगे जिसका नाम है Julius caesar. पिछले लेक्चर में मैंने आपको बताया था कि Julius caesar जो था वो एक अजीम फ़ौजी रहनुमा था और रोम के लोग इसको बहुत ही पसंद करते थे, लेकिन कुछ लोग ऐसे थे जो Julius caesar की कामयाबी से खुश नहीं थे, वो इसको मारने का मंसूबा बना रहे थे। आज हम एक और पैराग्राफ पढ़ेंगे। In the middle of the night, Cassius, Casca, Decius and other members of their party came secretly to see Brutus. यानी आधी रात का वक्त था। आधी रात के वक्त में कैशियस, कैस्का, डिकस और बाकी जो पार्टी के दूसरे अरकान जो थे वो खुफिया तौर पर ब्रूटस से मिलने के लिए आ गए। Together they discussed their plan. Caesar was to be killed the next day at the Capitol, the town hall, where he was going to make a speech to the people. वहाँ पर उन्होंने इकट्ठे एक मंसूबा तैयार किया कि वो सीजार को, Julius caesar को कहाँ मारेंगे, कहाँ पे मारेंगे? कैपिटल, कैपिटल टाउन हॉल में आता है। तो उन्होंने ये मंसूबा बनाया कि वो कैपिटल जो टाउन हॉल पर है, वो जहाँ पर लोगों को वो खिताब करने जा रहा था अगले दिन, तो वहाँ पर उसको ये Julius caesar को कत्ल कर देंगे। They wanted to kill Mark Antony too, but Brutus would not permit this. वो लोग मार्क एंथोनी को भी, मार्क एंथोनी भी Julius caesar का एक दोस्त था, वो इसको भी मारने का मंसूबा बना रहे थे। वो चाहते थे इसको भी मारे, लेकिन ब्रूटस उनको इस चीज़ की इजाज़त नहीं देते हैं। ब्रूटस उनको ये कहता है कि Mark Antony is but a limb of Caesar, he said, he can do no more than Caesar's arm. When Caesar's head is off, uh, he shook his head and spoke with great urgency. I wish we would cure Caesar's ambition without killing him, but I doubt if that is possible, so Caesar must die. वो ब्रूटस उनको एंथोनी के बारे में कहता है कि एंथोनी जो है, एंथोनी सिर्फ सीजार का एक जुज़ है, लिम्ब कहते हैं जुज़ को। तो जब सीजार का सिर धड़ से अलग किया जाए तो वो सीजार के एक बाजू से बढ़कर कुछ नहीं कर सकता है। He shook his head and spoke with great urgency. जो ये ब्रूटस था वो इनको क्या कहता है? वो अपना सर हिलाता है और बहुत इसरार के करके उसने वो उनको बताता है I wish we would cure Caesar's ambition without killing him, but I doubt if that is possible, so Caesar must die.
ब्रूटस उनको कहता है कि काश ऐसा होता कि हम लोग सीजार को मारे बगैर इसकी एम्बिशन को इलाज कर सकते, इसकी जाह तलबी का इलाज कर सकते, लेकिन मुझे लगता है कि ऐसा मुमकिन नहीं है। सो सीजार मस्ट डाई, तो सीजार को आ, मरना ही होगा। But friends let us kill him bravely not angrily. वो अब इनको बताता है कि दोस्तों हम सीजार को बहादुरी के साथ मारेंगे, न कि गुस्से से। We must have no bitterness in our hearts, और हमें अपने मन में किसी तरह की कड़वाहट नहीं रखनी चाहिए। So it was decided that only Caesar should die. तो यही फैसला लिया गया कि सीजार को मरना ही होगा। आज के लिए हम इतना ही पढ़ेंगे, बाकी का पोर्शन इंशाअल्लाह हम कल पढ़ेंगे। अल्लाह हाफ़िज़।